नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, दिनांक 11 अप्रैल 2023 से दूध का दूध और पानी का पानी होने वाला है। जिंदगी कुछ इस तरह से बदलेगी कि आपने सोचा भी नहीं होगा। मित्रों, आखिर कैसा राज खुलेगा इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। आइए सबसे पहले अगर मित्रों नजर डालें पंचांग पर तो 11 अप्रैल को मंगलवार का वार है। साथ में वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है और मित्रों ज्येष्ठा नक्षत्र है। और आप सभी को बता देते हैं कि मित्रों वरियान एवं परिघ नामक योग का निर्माण हो रहा है। वहीं मित्रों अगर सूर्य की स्थिति देखें तो सूर्य तो मीन राशि में ही विराजमान रहेगा, लेकिन दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह वृश्चिक राशि के उपरांत धनु राशि पर संचार करेगा। तो अब ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का एवं नक्षत्रों की चाल का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, समस्त ग्रहों की चाल के आधार पर एवं नक्षत्रों की चाल के आधार पर हम आपको बताने वाले हैं। तो मित्रों हमारी इस छोटी सी वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो सिर्फ वही भक्त इस वीडियो को लाइक करें जो अपने माता-पिता से सच्चा प्यार करते हैं। और मित्रों कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा। मित्रों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वीडियो के अंत में बहुत चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र हम लेकर आए हैं। तो आइए अब आप सभी का मित्रों कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। मित्रों मन में जो है उसे साफ-साफ कह देना चाहिए, क्योंकि सच बोलने से फैसले होंगे और झूठ बोलने से फासले होंगे। हमारे गुरुजी हमेशा एक बात बोलते हैं कि चाहे सच बोलकर रिश्ता खराब कर लो, लेकिन झूठ बोलकर कभी भी जहर के रिश्ते मत बनाओ। तो मित्रों गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बात करते हैं। तो मित्रों बता देते हैं कि आज के दिन आपके जीवन में जो जो परिवर्तन होंगे वह बड़े चमत्कारी होंगे।
आप काफ़ी ऊर्जावान महसूस करेंगे। हालांकि काम का बोझ आपके चिड़चिड़ापन को बढ़ा देगा मित्रों, लेकिन घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मित्रों, बता देते हैं कि आपको उन लोगों से बचना चाहिए जो आपसे कर्ज मांगते हैं और फिर उन्हें चुकाते नहीं हैं। साथ ही आपको अपने मन में शांति और विश्राम के लिए किसी धार्मिक स्थान पर जाना चाहिए, क्योंकि मित्रों आध्यात्मिक बातों में समय बिताने से आपको बहुत शांति मिलेगी। साथ ही किसी संत से मिलना चाहिए और अपनों के लिए कुछ भी कठोर कहने से बचे मित्रों, इससे आपको बाद में पछताना पड़ सकता है, क्योंकि मारते का हाथ रोक सकते हैं लेकिन बोलते की जुबान नहीं पकड़ सकते हैं और बोले गए शब्द बंदूक से निकली गोली की तरह होते हैं जो कभी लौट कर नहीं आते हैं। अच्छे कार्य के लिए आपको कुछ प्रशंसा मिल सकती है, लेकिन यात्राओं से तत्काल लाभ नहीं मिलेगा। हालांकि यह एक अच्छे भविष्य की नींव रखेगा। मित्रों, आपके व्यस्त कार्यक्रम के कारण जीवन साथी खुद को उपेक्षित महसूस कर सकते हैं और शाम को व्यक्त किया जाएगा यह समय। साथ ही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि जीवन पर एक उदास दृष्टिकोण बन रहा है, तो उस उदास दृष्टिकोण से आपको बचना है। दाव लगाना लाभदायक हो सकता है मित्रों, और कोई ऐसा दाव आपके हाथ लगेगा जिससे आर्थिक स्थिति सुधर जाएगी और किसी धार्मिक स्थल या किसी रिश्तेदार के यहाँ जाना संभव है। मुमकिन है कि कोई आपको पहली नज़र में पसंद कर ले। साझेदारी में एक नई परियोजना शुरू करने के लिए बहुत बेहतर समय चल रहा है मित्रों। मित्रों, इससे सभी को लाभ होगा, लेकिन पार्टनर से हाथ मिलाने से पहले अच्छे से सोच लें और लाभकारी ग्रह कई ऐसे कारण पैदा करेंगे जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। जीवन में यह समय आपको वैवाहिक जीवन का भरपूर आनंद देगा और अपने रिश्तों को स्वस्थ रखने के लिए एक दूसरे के साथ खुले और क्षमाशील रहने की कोशिश करें। मित्रों, यदि आपको रिश्ते लंबे समय तक टिका कर रखने हैं तो आपको झुकने की आदत डालनी होगी, क्योंकि जो झुकते हैं वही आगे बढ़ते हैं। साथ ही मित्रों, आपको तर्क वितर्क करने की आवश्यकता नहीं है और आपको बहुत अधिक धन खर्च नहीं करना चाहिए और सावधान रहें, कहीं देर तक बाहर ना रहे या बहुत अधिक धन खर्च ना करें। प्यार का सफ़र बड़ा खूबसूरत रहने वाला है, लेकिन यह कुछ ही देर का रहेगा। मित्रों, आपके लिए अच्छा और अपनी ताकत और कमियों पर ध्यान देने के लिए कुछ समय निकालें। आपका जीवन साथी आपके व्यंग्यात्मक हो सकता है, लेकिन वह आपके लिए भी कुछ अच्छा करना चाहता है। मित्रों, ध्यान रखिएगा कि आपकी ज़िंदगी में आपका अच्छा करने वाले लोग बहुत कम हैं। यह बात आपको आज समझ आ सकती है। इस बात की अच्छी संभावना है कि आप शारीरिक बीमारियों से ठीक हो जाएंगे, इसलिए आपको बहुत जल्द खेलों में भाग ले सकते हैं। मित्रों, अगर आप कर्ज लेने वाले थे तो काफ़ी समय से इस काम में लगे हुए थे तो आपको कर्ज मिल सकता है और कर्ज इतना ही लें जितना आप उसे चुका सकें, क्योंकि मित्रों हमेशा चादर देखकर ही पैर फैलाने रहते हैं। बता देते हैं कि काफ़ी समय से आपके घर में कोई भी मनोरंजन संबंधित प्रोग्राम नहीं बना है, क्योंकि आप परिवार को वक्त ही नहीं दे रहे हैं। मित्रों, घर के सदस्यों का हंसी मजाक वाला व्यवहार घर के माहौल को हल्का फुल्का और खुशनुमा बना देगा। नए रोमांस की संभावना प्रबल है। मित्रों, आपके जीवन में प्रेम का फूल जल्दी ही खिल सकता है और दफ्तर में आपका काम करने वाले समय में कई तरह से असर दिखाएगा। मित्रों, घर के छोटे सदस्यों के साथ आप किसी पार्क या शॉपिंग मॉल पर जा सकते हैं और आप महसूस करेंगे कि आपका वैवाहिक जीवन वाकई बहुत ही खूबसूरत है। वैवाहिक जीवन में इस वक्त बेहतरीन परिस्थितियों का निर्माण हो रहा है। आइए मित्रों, अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे चमत्कारी उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, अष्ट धातु का चमत्कारी उपाय। जब कोई व्यक्ति बार-बार बीमार हो रहा है, दवा उपचार करवाने के बाद भी मित्रों विशेष लाभ नहीं मिल रहा है, तो मंगलवार के दिन किसी सुनार को अष्ट धातु का कड़ा व्यक्ति के नाप अनुसार बनवाने को दें तथा उस कड़े को शनिवार के दिन सुनार से घर ले आए। मित्रों, बता देते हैं कि कड़े को गंगा जल से धोकर शुद्ध करें तथा उसे कपड़े में, उस कड़े में थोड़ा सा सिंदूर लगा दें। कड़े को अपने सामने रखकर हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके बाद उस कड़े को व्यक्ति के दाहिने हाथ में पहना दे। हनुमान जी की कृपा से व्यक्ति शीघ्र ही स्वस्थ हो जाएगा, तमाम दुख दर्द दूर हो जाएंगे। एक छोटा सा उपाय और है, कुछ लाना है घर में तो श्री लक्ष्मी लाइए।
मित्रों, सभी कुछ ना कुछ हैसियत के अनुसार खरीदारी करते हैं। कुछ लोग विज्ञापन देखकर हैसियत से ज़्यादा कर्ज पर मोटरसाइकिल, गाड़ी, जेवर इत्यादि खरीद लेते हैं। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने घर में लक्ष्मी कैसे लेकर आए। लाना से लक्ष्मी जी को ले आए टोटा यानी घाटा, ये बहुत अशुभ होता है। खरीदारी करो हैसियत के अनुसार। झाड़ू को माँ लक्ष्मी का ही स्वरूप माना जाता है। धन की देवी माँ लक्ष्मी को साफ सफाई बहुत पसंद है। जिन घरों में साफ सफाई होती है माता उसी घर में वास करती है। तो घर में और मन में सफाई रखें मित्रों। तो वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा। मित्रों, मिलते हैं आपके साथ अगली राशि फल की।